जय गुरु जी संगत जी। गुरु जी की सारी प्यारी प्यारी संगत को मेरा दिल से प्रणाम। संगत जी, guruji satsang चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। संगत जी, गुरु जी कहा करते थे कि सत्संग करन वाले दा भी भला ते सत्संग सुनन वाले दा भी भला। संगत जी, आप हर एक सत्संग को शुरू से लेकर अंत तक जरूर सुने, क्योंकि हर सत्संग में आपके सभी सवालों के जवाब होते हैं। संगत जी, आज की सत्संग को शुरू करने से पहले हम मंत्र जाप करते हैं। ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी, आइए हम सत्संग को शुरू करते हैं।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर् साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। जय गुरु जी, जय गुरु जी संगत जी, लख लख शुक्राना मेरे मालिक का, मेरे महाराज का। संगत जी, आज हम गुरु जी की डिवाइन बुक दिव्य आभा के उनचासवें अध्याय का श्रवण करेंगे। संगत जी, गुरु जी की रहमतों के आगे हम सब निशब्द हैं, नतमस्तक हैं। गुरु जी ने हम सबको जीवन के हर पल में अपना आशीर्वाद देकर कृतार्थ किया है। गुरु जी महाराज ने हमें बड़े मंदिर जैसा शिवलोक दिया। गुरु जी कहा करते थे कि ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਇਸ ਦਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। संगत जी, बड़ा मंदिर में आकर कोई भी खाली हाथ नहीं जाता, सबकी झोलियां भर जाती हैं। गुरु जी के बड़े मंदिर में हर कन कन में हर चीज़ में ब्लेसिंग्स हैं। गुरु जी कहा करते थे, मैं इस शिवलिंग च बारह ज्योतिर्लिंगा दी शक्ति पा दी है। संगत जी, बड़े मंदिर में आकर तो मुर्दा भी जिंदा हो जाता है। ये वो डिवाइन दरबार है जहाँ पर हमारी हर मुश्किल का हमें हल मिलता है। संगत जी, गुरु जी अपनी संगत को अथाह प्यार करते हैं और पग पग पर अपना आशीर्वाद देते हैं। संगत जी, हमारे गुरु जैसा सच में ना कोई था, ना है और ना कभी होगा। वे तो महाशिव हैं, रब हैं। संगत जी, गुरु जी का शुक्राना हम जितना भी करें उतना कम है। बस यही कहना चाहती हूँ। पाइयां तेरे दर तो मैं, पाइयां तेरे दर तो मैं रहमतां हज़ारां, शुक्र गुजारा तेरा शुक्र गुजारा, शुक्र गुजारा तेरा शुक्र गुजारा। पाइयां तेरे दर तो मैं, पाइयां तेरे दर तो मैं हज़ारां, शुक्र गुजारा तेरा, शुक्र गुजारा। ਕੋਡੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹੀਰਿਆਂ ਦਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਕੋਡੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹੀਰਿਆਂ ਦਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ। क्यों ना तेरे उत्तों मैं तां, क्यों ना तेरे उत्तों मैं तां तन मन वारां। शुक्र गुजारा तेरा, शुक्र गुजारा, शुक्र गुजारा तेरा, शुक्र गुजारा। जय गुरु जी। संगत जी, आज का सत्संग भी इसी तथ्य से जुड़ा हुआ है। आज का सत्संग श्रीमती नीरा ओबरॉय जो कि दिल्ली से है, उनका है। तो आइए संगत जी, हम सभी उनका ये दिव्य सत्संग सुन लाभ उठाएं। आशीर्वाद जीवन के हर पल। उन्नीस सौ पचानवे में स्वीडन में तेरह वर्ष रहने के बाद स्वदेश वापस लौटने पर मेरी गुरुजी के यहाँ की यात्रा आरंभ हुई। उस समय से गुरुजी के हर दर्शन का अवसर आशीष से परिपूर्ण है। एक यादगार घटना, जब मैंने गुरुजी के यहाँ जाना आरंभ किया, मैं शांति और स्थिरता खोज रही थी। मैंने सुना था कि गुरुजी ने कैंसर, हृदय रोगियों और अन्य असाध्य रोगों से अपने भक्तों को मुक्त किया हुआ था। एक अवसर पर मेरे साथ एक अनोखी घटना हुई। बचपन से मुझे विसर्प रोग रहा है। कोई औषधि सफल नहीं हुई थी। चिकित्सक हर बार जब वह होता था कार्टिसोन दे दिया करते थे। मेरे हाथ खुरदुरे हो गए थे। एक बार गुरुजी की संगत में बैठे हुए मैं सोच रही थी कि मेरे हाथ तो इतने कर्कश हैं, यदि गुरुजी ने कभी मुझे अपने कमल चरण दबाने को कहा तो मैं क्या करूंगी। कुछ सप्ताह में मुझे आभास हुआ कि मेरा शरीर और मेरे हाथ साफ हो गए हैं और शीघ्र ही मेरा उपचार हो चुका था। फिर एक दिन गुरुजी ने मेरे बड़े भाई, जो कश्मीर में सेना में सेवारत है, को लाने के लिए कहा। मेरे भाई गुरुजी को कभी नहीं मिले थे। अगली बार जब वे दिल्ली आए, गुरुजी ने उन्हें आशीर्वाद दिया। उसी महीने वह वापस कश्मीर चले गए तो उनकी बांह में एक आतंकवादी की गोली लगी। गुरु कृपा से वह बच गए थे। एक बार गुरुजी ने मुझे अपना एक चित्र देकर उसे शयन कक्ष में रखने के लिए कहा। बचपन से मेरे कमरे में शिव का चित्र रहा है। आज भी मेरे जीवन में कोई समस्या, शंका या सुख के अवसर आते हैं, मैं सदा उन्हें गुरुजी के साथ बांटती हूँ और गुरुजी ने मुझे सदा उत्तर भी दिए हैं। जब मैं दिल्ली से बाहर होती हूँ, उनकी कमी का आभास होता है। गुरुजी ने मुझे स्वप्न में भी दर्शन दिए हैं।
आज मुझे गुरुजी में इतनी आस्था है कि मेरे आसपास की सब वस्तुएं उनकी याद दिलाती हैं। गुरुजी ने मुझे और मेरे परिवार को आशीष दिया है। मेरे दोनों बेटे जिन्हें गुरुजी ने आशीर्वाद देकर अमेरिका भेजा है, उनके भक्त हैं। उन पर केवल आस्था बनाए रखने से हमें सदा हर पल उनकी कृपा प्राप्त होती रहती है। मेरे लिए गुरुजी परमेश्वर हैं, जिन्होंने मुझे मेरी योग्यता और आवश्यकता से कहीं अधिक दिया है। गुरुजी, इस दया के लिए हम आपके अत्यंत अत्यंत आभारी हैं। जय गुरुजी। शुक्राना शुक्राना मेरे मालिक का, आज की सेवा के लिए लख लख शुक्राना। जय गुरुजी।